हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? <clears throat> पिछली वीडियो में मैंने इसका एक सॉल्यूशन डाला था, तो काफ़ी बच्चों ने कहा था सर इसमें मेरे पचासी मार्क्स आए हैं, और वो ठीक भी था क्योंकि जल्दबाजी में कुछ एक क्वेश्चंस गलत हो गए थे, मैंने फटाफट आंसर किया था। तो मैंने सोचा यार क्यों नहीं बच्चों के लिए ना एक सिंपल सा स्क्रीनशॉट लेके फिर मैं दूँ। तो अब जो मैं वीडियो लेके आऊँ ये bcom प्रोग्राम ऑनर्स में दोनों में सेम क्वेश्चन है। और फिर आज मेरे पास थोड़ा सा टाइम मिला था तो मैंने पूरा मतलब चेकआउट करके कर लिया, लेकिन फिर भी मुझे इसमें ना तीन क्वेश्चंस में अभी भी स्टिल डाउट था कि इसमें ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है, तो दैट्स वाई वो तीन क्वेश्चंस मुझे क्लियर नहीं हो पाए। मैंने पूरा जो सॉल्यूशन दे रहा हूँ इसको करने के बाद मैं पहले क्लियर कर दूं, आपके 64 मार्क्स कंफर्म हो जाएंगे। तीन क्वेश्चन है जो वो कई बार मेरे माइंड से मतलब कि मुझे डाउट में था, मैं डिस्कस कर लूँगा। <clears throat> देखिए फर्स्ट का आंसर आपके सामने है, सेकंड का आंसर भी आपके सामने है, मैं एक एक करके दे देता हूँ। थर्ड का आंसर आपके सामने, आराम से पॉज करके वीडियो को लिखिएगा, ठीक है। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है, आप सब करते नहीं हो, दोस्तों को भी शेयर कर दो। अभी तक मैंने देखा कि कहीं एफए का तो डला नहीं है अभी फिलहाल के लिए, मैंने यही देखा है कि एफए का तो आंसर डला नहीं है। बाकी बिजनेस लॉ का कल संडे है तो मैं आराम से बैठ के फिर पूरे आंसर्स करके आपको बता दूंगा कि कितने मार्क्स आएंगे, ठीक है ना, बिजनेस लॉ का। तो मैंने किसी स्टूडेंट का करा हुआ है तो वही चीज़ है। तो बस फोर्थ का आंसर आपके सामने है। <clears throat> एक देखो इसमें ना, क्योंकि कई बार आंसर इसलिए भी गलत हो जाता है कि उन्होंने जो फीड किया है मे भी गलत ऑप्शन फीड कर दिया हो। देखो डिपेंडेंट ब्रांच जो हम करते हैं, ब्रांच अकाउंट डिपेंडेंट, तो डिपेंडेंट ब्रांच में कैन मेक जो ब्रांच होता है वो cash as well as credit sales दोनों कर सकता है। तो एक इस क्वेश्चन में मेरे को डाउट है, मैंने क्योंकि बुक्स के अंदर मैंने कई बार देखा कि क्रेडिट सेल्स लिखा हुआ है, इसलिए मैंने क्रेडिट सेल्स से कर दिया। एक मेरे क्वेश्चन में डाउट ये है माइंड में, आप करेंगे तो एक बार बोथ करके ट्राई कर लीजिएगा इसको, ठीक है। अगला ये क्वेश्चन बिल्कुल ठीक है, सारा ठीक करा हुआ है, आपने पहले भी करा हुआ है। ये देखिए सेवन क्वेश्चन है, पैकिंग एक्सपेंस एलोकेटेड, ये डिपार्टमेंटल का है, मैं क्वेश्चन भी बताता रहा हूँ कौन से चैप्टर से आया है। इसका फाइनेंसिंग है, ये लीज का है। <clears throat> एएस कॉर्पोरेट एंटिटी पे सिर्फ एप्लीकेबल होता है, सिर्फ कॉर्पोरेट एंटिटी पे। ये आपका है पीपीई, आपका ये मिलेगा डेप्रीशिएशन वाले चैप्टर में, ये भी डेप्रीशिएशन वाले चैप्टर में है। अब इसमें है biological assets, wasting assets, intangible, इन सभी पे डैप लगता ही नहीं है। एएस टेन में देखोगे तो किस किस एसेट्स पे डैप नहीं लगता, ये गूगल पे सर्च करना। दूसरी बात मैं बोलना चाहूंगा भाई, गूगल पे आप सर्च करोगे ना तो मेरे को तो ये लगता है कि गूगल बना क्यों है। मोस्ट प्रोबेबिलिटी आंसर गूगल और चैट जीपीटी आप चेक कर लेना, बेशक गलत बता रहा है, गूगल और चैट जीपीटी दोनों गलत बता रहे हैं आंसर। मैंने कहा यार फिर ऐसे तो बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा वही फॉलो करेंगे, लेकिन गलत है।
सब्सक्रिप्शन ये है आपका एनपीओ का लाइबिलिटी होता है। इसके अंदर ये भी डेप्रिसिएशन का ही क्वेश्चन है। वैसे ये हमारा देखा जाए ना तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर से आता है, जो चैप्टर नंबर सिक्स है जे आर मोंगा के अंदर। काफी क्वेश्चन ना जे आर मोंगा से ही उठाए गए हैं, तो जिनके पास बुक है वो चेक कर सकते हैं। फिफ्टीन क्वेश्चन आपके सामने है कि परचेज को किस बेसिस पे होता है, कैरेज इनवर्ड पे भी बांट देते हैं, कई बार डिस्काउंट रिसीव क्योंकि परचेज होता है, फ्रेट पे भी हो जाता है हमारा। स्टॉक डेटर सिस्टम में <clears throat> यहाँ पे मेरे को एक क्वेश्चन में डाउट है, कहता है stock debtor system credit sale by the branch are recorded. तो मेरे को लगता है कि ब्रांच जो है ना इसके अंदर क्रेडिट सेल्स कहाँ पे रिकॉर्ड करता है। देखो स्टॉक अकाउंट में भी रिकॉर्ड होता है और डेटर अकाउंट में भी रिकॉर्ड होता है, लेकिन कई जगह पे इसका आंसर दिया हुआ है सिर्फ डेटर अकाउंट पे। मैंने गूगल वगैरह करा थोड़ा कंफ्यूजन दूर करने के लिए, तो वैसे मैं एज अ प्रैक्टिकल बोलूँ तो भैया दोनों जगह लिखते हैं, मैंने इतने क्वेश्चन कराए दोनों जगह लिखते हैं, लेकिन फिर भी मैंने एक एक क्वेश्चन को थोड़ा सा सोचा कि कर लूँ, लेकिन अभी भी स्टिल कंफ्यूजन है। मैंने बोला मेरे को तीन क्वेश्चन में कंफ्यूजन है, जो कि दो ये है। ये ठीक है, फाइनेंसिंग डिसीजन कोई दिक्कत नहीं है, अकाउंटिंग कॉर्पोरेट एंटिटी है, तो दो बार क्वेश्चन आ गया है। कैरिज आउटवर्ड कहता है कि expense not show in the trading, trading account पे तो देखो वेजेस, कैरिज इनवर्ड और रेंट, फैक्ट्री रेंट तो आता ही आता है क्योंकि फैक्ट्री से रिलेटेड सारे खर्चे, कैरिज आउटवर्ड नहीं आता बस। ये एक क्वेश्चन, ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ठीक आंसर है, तो आप इसमें कभी भी, मैंने ऑथेंटिकेट करा हुआ है ये। यहाँ पे लीज, पिछले वाले मैंने लीज में मैंने टू पार्टीज कर दिया था, लेकिन तीन पार्टी इन्वॉल्व होता है जो उसको गारंटी लेता है, तो ये तीन पार्टी है इसका आंसर। <clears throat> इसके अंदर आईजीएसटी है, इसके अंदर आपका जैसे कि क्या क्या होना चाहिए, सबसे पहले हम कंपनी क्रिएट करेंगे, फिर ग्रुप फॉर्मेशन करेंगे, फिर लेजर, फिर वाउचर करते हैं हम, तो उसी के हिसाब से बनाया हुआ, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे टेली प्राइम 2.1 है, लेकिन du के बुक में और जे आर मोंगा में भी इसका डिस्कशन कहीं नहीं है, लेकिन यहाँ पे दे रखा है, तो 2.1 इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। ओवरसीज ब्रांच है, not type of inland branch. Inland branch का मतलब होता है कि जो हिंदुस्तान वाले ब्रांच हैं, इंडिया में करे जा रहे हैं ब्रांच, उस वो कौन से हैं, तो ये बोल रहा है जो इंडिया में ब्रांच नहीं होते क्या होते हैं। देखो ऑटोनोमस ब्रांच का मतलब होता है भैया इंडिपेंडेंट ब्रांच हो गया, ये रहता है, डिपेंडेंट ब्रांच भी होता है, इंडिपेंडेंट ब्रांच भी रहता है। लेकिन ओवरसीज क्या मतलब होता है, जो इंडिया से बाहर होते हैं ना उसको ओवरसीज कहते हैं अकाउंट में, ठीक है। आप थोड़ा सा बोर हो रहे होंगे, चैनल को इतने सब्सक्राइब करिए, बोर हो रहे हैं तो कोई बात नहीं, लाइक आना चाहिए यार इस पे। आपके पास दो चांसेस है, ध्यान रखिएगा, अटेम्प्ट के ना आपके पास दो चांसेस रहेंगे, मैं अभी क्लियर कर दूंगा आपको बता के भी, ठीक है। तो ये है हमारा क्वेश्चन 26, जिसके अंदर ए आंसर बिल्कुल करेक्ट है, इसमें जर्नल है, ठीक है, करेक्ट है। इसके अंदर परचेज करेक्ट आंसर है चालीस हजार, ये भी करेक्ट है। इसके अंदर भी ठीक है। इसके अंदर भी एक मेरे को कंफ्यूजन है कि मुझे लग रहा है इसका आंसर होना चाहिए कि मुझे जो लग रहा है कि ए आंसर नहीं है टर्नओवर के बेसिस पे, क्योंकि मैंने वेरीफाई नहीं किया इसको सही से, मैंने वेरीफाई नहीं किया लेवल ऑफ एंटिटी, ठीक है ना। तो मुझे इसका जो आंसर लगता है ना बी और फिर सी फिर ए, यानी यहाँ पे सॉरी ए क्या है बी, बी यानी आपका यहाँ पे बी सी ए यहाँ पे है ना, तो पहले यहाँ पे आना चाहिए लेवल थ्री, लेवल वन जो है ए पे आना चाहिए हमारा टू, फिर बी पे आना चाहिए थ्री। मेरे को बी लग रहा है इसका आंसर, तो एक बार आप ट्राई कर सकते हैं, दो ऑप्शन है तो मैंने बता दिया, ठीक है। बोथ होता है ये कैपिटल, लेकिन यहाँ पे भी देखो कंफ्यूजन है। ये क्वेश्चन तो देखो आंसर ठीक है, क्योंकि मैं आंसर जो दे रहा हूँ आपको दे रहा हूँ फॉर एग्जाम्पल ये एमसीक्यू की वजह से। अगर आप पूछेंगे सर अगर हम आ, बात करते हैं फंडामेंटली बिल्कुल और एकदम अच्छे से, तो जनरल डोनेशन हमेशा इनकम एंड एक्सपेंडिचर में शो होता है, ये ना आपका कैपिटल फंड में नहीं जाता कई बार। तो यहाँ आंसर वैसे तो आपका बी होना चाहिए, लेकिन ये आंसर बहुत कर रखा है, इसके हिसाब से मैंने काफ़ी आर एन डी वगैरह करके किया। तो देखो इसलिए काफ़ी बच्चे बोलेंगे सर आपके भी नहीं आए, हम बच्चों को कैसे आएंगे। तो मैं चीज़ें बता रहा हूँ कि कई बार चीज़ें गलत होती है, इंटरनली जो आंसर डाले गए हैं उसके वजह से होगा। इसका पोटेंस कन्वर्सेशन है, ऑल्ट एफ सेवन है इसका। पिछली बार मेरे से गलती हो गया था इसमें, मैंने सिर्फ जर्नल इन टैली, तो जर्नल के लिए एफ सेवन होता है, लेकिन इसका ऑल्ट एफ सेवन, और ये किसी बुक में डिस्कशन नहीं है, लेटेस्ट फंक्शन आया हुआ है इसका। वैल्यू एडिड टैक्स, ये क्वेश्चन भी देखो, ये मैंने जो यहाँ पे टिक लगाया है इस एमसीक्यू के हिसाब से ठीक है, इस एमसीक्यू के हिसाब से ठीक है, लेकिन लॉजिकली गलत है। ये डेस्टिनेशन बेस्ड टेस्ट होता है, वैल्यू एडिड बेस्ड टैक्स नहीं होता, ये डेस्टिनेशन बेस्ड टेस्ट होता है ये, कि जो जहां पे लगेगा वो। तो मैं पहले बता दूं, आपने यही टिक करना है वैल्यू एडिड, तब आपके मार्क्स सिक्सटी फोर इसी से आए हुए हैं। बाकी आंसर मेरे हिसाब से तो ये नहीं है। I F R S C, तो ये पूरा का पूरा पेपर था। अब कुछ बच्चों का कहना है कि सर हमें क्या सेकंड ऑप्शन मिलेगा, कैसे मिलेगा, मैं वो आप सभी को पता है। और सबसे बड़ी दिक्कत है कि कुछ बच्चे को मैं एक बार दिखाना चाहता हूँ, शायद मैं दिखा पाऊँ। प्रज्ञान du, तो कुछ बच्चों का शायद लॉगिन हो मेरे पास या नहीं हो, मैंने अब पासवर्ड तो नहीं है, सिर्फ आईडी है, नहीं है। चलो तो फिर मैं कभी बता दूंगा कि कैसे सेकंड अटेम्प्ट करना है। होपफुली आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा सारी चीज़ें। तो मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, अगेन सुनिएगा, bcom प्रोग्राम ऑनर्स। अपने दोस्तों को मैं बोलता हूँ बता दीजिए कि कर ले, और इस पेपर में पास होना बहुत ज़रूरी है। अगर इसमें 28 नंबर से कम आए ना आपके तो फेल भी हो सकते हो। बाकी मैंने तो चौंसठ का आपको बता दिया है।
बिजनेस लॉ का भी ऐसे ही मैं ऑथेंटिकेट कर रहा हूँ। ईवीएस का सॉल्यूशन कर लिया है, बस वीडियो बनाना है उसका, और उसमें भी शायद 66 64 के आसपास करेक्ट है, क्योंकि ईवीएस मुझे नॉलेज नहीं है, जिस टीचर से करवाया है उसके अकॉर्डिंग मैं बना रहा हूँ जो बच्चों के आए हैं। और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के भी 60 प्लस मेरे पास बने हुए हैं सारे, तो मैं धीरे धीरे अपलोड कर दूंगा। लेकिन तभी जितने इसके अंदर मैं सारे के सारे वीडियोस अपलोड कर दूंगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे चीज़ें भी आपको बताऊंगा। दूसरा लाइक भी कर देना, इसको शेयर भी कर देना, लाइक जरूर करना। देखो व्यू और लाइक में देखते हैं कितना डिफरेंस रहता है हमारे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much.